हाय एवरीवन, ये एक PHP का लॉजिकल क्वेश्चन है जो बहुत बार इंटरव्यूज में पूछा जाता है और अगर आप फ्रेशर हो ना तो यहाँ पे आपके तीन चार क्वेश्चन बनेंगे। ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को। देखो, हमारे पास एक स्टेटमेंट है जहां पे लिखा हुआ है true, then and operator double M percent के साथ और बाद में लिखा हुआ है फॉल्स, और इसको एक्स में असाइन कर दिया गया एंड then इसको वेर डंप कराया गया तो क्या रिजल्ट आएगा? ये एक्चुअल में क्वेश्चन नहीं है, बट मैं आपको इसका पहले रिजल्ट दिखाता हूं। इसका रिजल्ट आएगा फॉल्स, यहाँ पे आप देख पा रहे हो। इसका रीजन ये है कि जब भी हम लोग एंड ऑपरेटर लगाते हैं तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू होनी चाहिए, यानी कि इधर वाली भी और इधर वाली भी, ठीक है। अब यहां पे एक ट्रू है एक फॉल्स है, तो ऑब्वियसली इसका रिजल्ट क्या आने वाला है, फॉल्स। बट अगर सेम चीज हम लोग यहां पे अप्लाई करते हैं इस तरीके से ए एन डी करके, देखो ये जो डबल एम परसेंट है और जो ए एन डी है ना, इसके अंदर ज्यादा डिफरेंस होता नहीं है, एक ही डिफरेंस होता है जो आपको यहां पे पता चलने वाला है। बट अगर अब हम लोग यहां पे एंड लगाएंगे तो इसका रिजल्ट क्या आने वाला है? आप बोलोगे फॉल्स ही आएगा because ये भी एंड ऑपरेटर है, ये भी एंड ऑपरेटर है। जी नहीं, इसका जो रिजल्ट आने वाला है वो होगा ट्रू। कैसे, एक बार मैं आपको यहाँ पे इसका आउटपुट दिखाता हूं। मैंने फाइल सेव कर ली, देखो ट्रू। अब इसका रीजन क्या था कि ऊपर वाला जो एंड ऑपरेटर है इसने हमें जो रिजल्ट दिया वो फॉल्स दिया, नीचे वाले ने ट्रू दिया। देखो ऊपर वाले के अंदर क्या हुआ, जो सबसे पहले यहाँ पे दो ऑपरेटर्स लगे हुए हैं, एक तो इक्वल ऑपरेटर और एक यहाँ पे एंड ऑपरेटर। सो जो एंड ऑपरेटर है ना, इसकी प्रायोरिटी ज्यादा होती है, तो सबसे पहले इन दोनों के बीच में एंड ऑपरेटर लगेगा। इन दोनों ने कंपेयर करा कि क्या चला यहाँ पे, एक ट्रू थी वैल्यू एक फॉल्स थी, और एंड ऑपरेटर के साथ में इसका रिजल्ट आना चाहिए फॉल्स, और बाद में वो एक्स को असाइन हो गई। एंड जब हमने इसको प्रिंट करा तो क्या रिजल्ट आया, यहाँ पे फॉल्स मिल गया हमें। बट जब हम लोग नीचे वाला एंड ऑपरेटर यूज करते हैं ना, तो इसके अंदर क्या होता है, जो इक्वल टू है ना, इसकी प्रायोरिटी ज्यादा होती है, तो सबसे पहले ये वाला ऑपरेशन रन होता है, उसके बाद में ये वाला ऑपरेशन रन होता है। तो then क्या होता है, पहले कंपैरिजन नहीं होता यहाँ पे ट्रू एंड फॉल्स के बीच में एंड ऑपरेटर के साथ में। सबसे पहले क्या होता है, ये वैल्यू ट्रू वैल्यू एक्स को असाइन हो जाती है और उसके बाद में यहाँ पे इससे कंपैरिजन होता है। तो पहले कंपैरिजन हो ही नहीं रहा, पहले वैल्यू असाइन हो जा रही है। तो इसीलिए जब ये चीज चली तो आप एक बार के लिए मान के चलो कि ये चीज हुई नहीं, और इसकी वजह से इसका रिजल्ट क्या आता है हमारे पास, ट्रू, जब भी हम लोग ये वाला ऑपरेशन रन करते हैं। तो यहां पे आपको दिख रहा होगा रिफ्रेश करने के बाद। ऑल राइट, ठीक है। अब इस चीज को प्रूफ कैसे कर सकता हूं, यहां पे हमारे पास जो एक असाइनमेंट ऑपरेटर भी हो रहा है यहाँ पे, तो इसको वैल्यू असाइन हो रही है। अगर आप देखो जो अब रिजल्ट आ रहा है वो यहाँ पे ट्रू आ गया, बट अगर मैं यहाँ पे इन दोनों को डायरेक्टली यहाँ पे वेर डंप करूंगा ना, तो इसका रिजल्ट आएगा फॉल्स। ये इसका रीजन क्या रहा, because अब यहाँ पे एक्चुअल में दोनों में कंपैरिजन हो रहा है, यहाँ पे इक्वल ऑपरेटर है नहीं जो कि यहाँ पे था, और यहाँ पे वैल्यू इसको असाइन ही नहीं हो पा रही, बस कंपैरिजन हो रहा है। तो पॉइंट ये है कि इन दोनों ऑपरेटर के बीच में डिफरेंस क्या होता है। आप बोलोगे कि जब हम लोग डबल एम परसेंट लगाते हैं तो इसकी प्रायोरिटी ज्यादा बनती है इक्वल टू से, और जब हम लोग ए एन डी लगाते हैं तो इक्वल टू की प्रायोरिटी ज्यादा बनती है, और इसलिए रिजल्ट आया। तो मेरे हिसाब से आपको यहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, छोटे छोटे बहुत सारे इंटरव्यू क्वेश्चन बने हुए होंगे, और ऐसे और क्वेश्चन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना आपको ये वाला पार्ट कैसा लगा। Thanks guys.